नमस्कार साथियों, तो आज है फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ऑटो सेक्टर की दिग्गज कंपनी tata motors लिमिटेड की शेयर्स के बारे में, जहां पे आज शेयर क्लोजिंग दिया एग्जैक्ट हजार रुपए पे, लगभग one point zero four percent तेजी के साथ। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद कंपनी की बिजनेस अपडेट आया और इस बार यानी जून महीने की दोस्तों अपडेट बिल्कुल ही अच्छा नहीं रहा। तो जैसे कि आप देख सकते हो न्यूज़ की headline, Tata Motors domestic sale dip eight percent in June. मैं आपको थोड़ा सा फिगर वाइज भी दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हो गया दोस्तों टोटल जो डोमेस्टिक होलसेल है इस बार हुआ है जून के महीने पे दो हज़ार चौबीस पे चौहत्तर हज़ार एक सौ सैंतालीस यूनिट, जबकि एक साल पहले मतलब दो हज़ार तेईस की जून के महीने पे यही फिगर था अस्सी हज़ार तीन सौ तिरासी यूनिट पे। अगर हम अलग अलग सेगमेंट वाइज बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को मिला के जो टोटल पैसेंजर व्हीकल्स की सेगमेंट पे लगभग यहाँ पे एट परसेंट की गिरावट हुआ, ड्रॉप हुआ। इस बार टोटल यूनिट सेल किया मतलब जून दो हज़ार चौबीस पे तैंतालीस हज़ार छः सौ चौबीस यूनिट, जो कि लास्ट ईयर पे एक साल पहले यही फिगर था लगभग सैंतालीस हज़ार तीन सौ उनसाठ यूनिट। इवन अगर आप देखेंगे दोस्तों कंपनी की जो कमर्शियल व्हीकल्स की सेल्स है वहां पे भी करीब करीब एट परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिला। टोटल कंपनी सेल किया इस महीने पे मतलब लास्ट महीने पे तीस हज़ार छः सौ तेईस यूनिट, जो कि लास्ट ईयर पे जून दो हज़ार तेईस पे यही फिगर था लगभग तैंतीस हज़ार एक सौ अड़तालीस यूनिट। अब पॉसिबिलिटी है अगर कल मार्केट की सेंटीमेंट थोड़ा सा भी नेगेटिव या बोल सकते हो कि ऑटो सेक्टर की सेंटीमेंट थोड़ा सा नेगेटिव हुआ तो कल tata motors की शेयर में एक अच्छा खासा करेक्शन हो सकता है। वैसे अगर देखा जाए आज की डेट में कारोबार काफ़ी अच्छा था, ऑलमोस्ट एक करोड़ चालीस लाख के ऊपर जहाँ पे शेयर टोटल ट्रेड हुआ, वॉल्यूम ट्रेड हुआ। बट कल के लिए देखिए लगभग चार हज़ार से ज़्यादा शेयर अभी से ही एम ऑर्डर लग चुका है सेलिंग साइड में, not buying side, selling side में। पर आज की रेट में देखिए टोटल जो डिलीवरेबल परसेंटेज वो भी काफ़ी अच्छा था, fifty five point five three percent. Obviously देखिए अच्छी कंपनी है, वैल्यूएशन अच्छा है, सामने कंपनी की क्वार्टर वन की रिजल्ट है। तो देखिए कंपनी का ना, अच्छा बहुत लोग को ये भी मालूम नहीं है कि कंपनी का जो मेन सेगमेंट है मतलब सबसे ज़्यादा पैसा जनरेट करके देता है वह है जेलर सेगमेंट। अब अगर सपोज आप मान लीजिए कंपनी की जो डोमेस्टिक व्हीकल्स की सेगमेंट है, चाहे वो कमर्शियल हो, ई वी हो, पैसेंजर हो, उसमें भले ही आज गिरावट हुआ है जून के महीने पे, बट अगर जेलर सेगमेंट पे दोस्तों कंपनी की सेल्स बढ़ गया, अच्छा इसका आपको जो सेल्स का रिपोर्ट आपको मालूम पड़ेगा लगभग एक डेढ़ हफ्ता बाद, ठीक है, वही आपको दस ग्यारह तारीख के आसपास मालूम पड़ जाएगा इसी महीने पे, ठीक है। तो उस केस में इसका ऑपोजिट भी हो सकता है। अब बात करेंगे, देखिए कल हो सकता है कि इंस्टेंट इंपैक्ट थोड़ा सा नेगेटिव देखने को मिला, बट कंपनी ठीक ठाक अच्छी कंपनी है। बट शेयर बार बार ऊपर जब जब मूव कर रहा है लगभग हज़ार पचास के आसपास रिजेक्ट हो रहा है, बार बार रेजिस्टेंस मिल रहा है। बट इनकेस अगर नीचे गिरावट भी हो रहा है तो हमने ये भी देखा कि लगभग नौ सौ सत्तर के आसपास बार बार शेयर को सपोर्ट भी मिल रहा है, ठीक है। तो वैल्यूएशन अच्छा है। अगर हम इसको कंपेयर करें बाकी जो कंपेटिटर है, चाहे सुजुकी के साथ, महिंद्रा के साथ, तो इसका पी रेशियो की बात करें, पी वी रेशियो की बात करें, काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। और इस बार कंपनी अच्छा डिविडेंड भी दिया, ठीक है। तो इसके साथ चाहे तो जा सकते हो क्योंकि बड़े कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म बेसिस पे ही मैं प्रेफर करूँगा हमेशा। ओके, नेक्स्ट दोस्तों कल के लिए वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के साथ कल सेम वीडियो में कवर भी किया था कि देखिए ऑयल इंडिया एक सरकारी कंपनी जो कि आज से लगभग कुछ टाइम पहले जो बोनस शेयर डिक्लेयर किया था उसका एक डेट दोस्तों है सेकेंड जुलाई को, यानी टुमारो, और आज उसमें खरीदारी करने का आखिरी दिन था अगर आपको बोनस पाना है तो, ठीक है। और कल दोस्तों ये जो शेयर आपको दिख रहा है ना, आज लगभग सात सौ चौदह रुपये पैंतालीस पैसे पे शेयर क्लोजिंग दिया, थोड़ा सा नीचे आके यही शेयर कल आपको लगभग टू थर्ड प्राइस में दिखेगा, यानी अप्रॉक्सीमेटली आप मान लीजिए चार सौ सत्तर रुपये के आसपास, कम ज़्यादा हो सकता है, इसी लेवल के आसपास आपको मिल सकता है। इसके पीछे रीज़न यही है कि कंपनी जो बोनस इशू किया था उसका रेशियो था one is to two ratio में। इसको अगर आप नॉर्मली कैलकुलेट करेंगे ना लगभग वही चार सौ सत्तर के आसपास आपको प्राइस निकल के आएगा, पैंसठ साठ के पैंसठ सत्तर के आसपास। तो उसका एक डेट है कल, यानी सेकेंड जुलाई के दिन। और कल दोस्तों इसके शेयर प्राइस में एक्चुअली प्राइस एडजस्टमेंट होगा। अब सपोज आपने आज या तो इसके पहले बाई करके रखा, कल तक होल्ड किया, तो आपके पोर्टफोलियो के अंदर हो सकता है कि शेयर प्राइस थोड़ा गिरावट हो सकता है, तो इसको देख के आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली अगर आप एलिजिबल शेयर होल्डर है, नेक्स्ट पाँच से सात ट्रेडिंग डेज के अंदर आपको शेयर अलॉटमेंट मिल जाएगा, ठीक है। मतलब जो एक्स्ट्रा शेयर है वो क्रेडिट हो जाएगा आपके अकाउंट में, ठीक, क्लियर हो चुका है, ओके। नेक्स्ट दोस्तों very important update C D S L, तो तैयार हो जाइए, खास करके मैं शेयर होल्डर को बोलूंगा तैयार हो जाइए कल के लिए। और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि कल कंपनी बोनस इशू करेगा, मतलब कितने रेशो में बोनस वो आपको कल मालूम पड़ेगा, जो कि लास्ट ट्रेडिंग वीक के आखिरी दिन फ्राइडे के दिन हमने देखा था शेयर में बीस परसेंट की अपर सर्किट लगा था, और सेकेंड जुलाई कल दोस्तों कंपनी की बोनस इशू मालूम पड़ेगा। तो देखिए कल जैसे ही कंपनी द्वारा नोटिस आ जाएगा इससे रिलेटेड, सबसे पहले मैं आपको इसी चैनल के ऊपर शेयर कर दूंगा, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना और हर एक वीडियो जरूर फॉलो करना, ओके। तो C D S L की बात करें, शेयर आज पॉजिटिव में क्लोजिंग जरूर दिया और साथ में शुरुआत में हमने देखा था शेयर अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया लगभग दो हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये पे। कंपनी अच्छी कंपनी आप, क्योंकि देखिए कल बोनस इशू करेगा, one is to one ratio में भी दे सकता है, two is to two is to one में भी दे सकता है, three is to one, five is to one, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो I think जिनके पास पुराने रेट में शेयर है, जब शेयर नीचे था सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार पे बहुत महीनों तक कंसोलिडेट किया था, तो आराम से होल्ड करें, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपको परचेस करना है तो उस केस में मैं बोलूँगा सिर्फ एक दिन वेट कर जाइए, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटेजी अपनाइए, ओनली वन डेज। कल दोस्तों पहले आप देख लीजिए, उसके बाद एंट्री लेना ना लेना वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, ओके। नेक्स्ट दोस्तों very important update R E C limited. तो आज हमने देखा R E C limited की शेयर में भी बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला बहुत दिनों बाद, और शेयर अपना ऑल टाइम हाई के थोड़ा सा नज़दीक पहुंच चुका है, जो कि छह सौ सात के आसपास टच किया था आज से कुछ एक से डेढ़ महीने पहले, ठीक है। तो आर ई सी की शेयर में जो तेज़ी देखने को मिला उसके पीछे रीज़न दोस्तों ऑलमोस्ट सेम है जो कि इरेडा की शेयर भी आज मूवमेंट दिया। मतलब ये दोनों ही कंपनी पावर सेक्टर की कंपनी है, दोनों ही सरकारी कंपनी है और दोनों का ही बिजनेस का अपडेट दोस्तों कल रात में आया था, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं क्लियरली मेंशन भी किया, कंपनी की जो quarter one financial year twenty fifth की बिजनेस की अपडेट आया, जिस पर्पज शेयर में इतना तेजी देखने को मिला था। अब बिजनेस का अपडेट दोस्तों काफी बढ़िया था, काफी इंप्रेसिव था। जैसे कि आप देख सकते हो कंपनी की जो क्वार्टर वन पे लोन ग्रोथ है ढाई सौ परसेंट देखने को मिला, ढाई सौ परसेंट इमेजिन कीजिए ढाई सौ परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला, जो कि लोन सैंक्शन किया कंपनी बारह हज़ार सात सौ सैंतालीस करोड़ का, और उसके साथ साथ जो लोन डिसबर्समेंट है वो दोस्तों तैंतालीस हज़ार छः सौ बावन करोड़ का, यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें एक पे चौबीस परसेंट की ग्रोथ रहा, मतलब लोन सैंक्शन पे और लोन डिसबर्समेंट पे लगभग सत्ताईस पॉइंट आठ नौ परसेंट की ग्रोथ रखा। तो आप देख सकते हो कंपनी की बिजनेस क्योंकि काफ़ी अच्छा हुआ, तो पॉसिबिलिटी है दोस्तों इस बार कंपनी की जो रिजल्ट है, मतलब क्वार्टर वन की रिजल्ट भी एक अच्छा हो सकता है, जो कि जिसके चलते हमने देखा आज इरेडा की शेयर, आर ई सी की शेयर में भी एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। बाकी आज की रेट में कारोबार भी काफ़ी अच्छा था, लगभग लगभग दो करोड़ से ज़्यादा शेयर आज ट्रेड हुआ और डिलीवरी रेट भी काफ़ी ठीक ठाक था, thirty three point five four percent के आसपास, ठीक है। ओवरऑल बात करें अच्छी कंपनी है, अगर आपको जाना भी है मैं कहूँगा लॉन्ग टर्म बेसिस पे जाइए, शॉर्ट टर्म बेसिस पे देखिए कोई फ़ायदा नहीं है। लॉन्ग टर्म में अगर आप देख सकते हो एक साल पे लगभग पैसा तीन गुना से ज़्यादा करके दिया, वैल्यूएशन अच्छा है कंपनी का, दस के पी है, डिविडेंड अच्छा देता है, और खास करके जिनके पास पुराने रेट में शेयर है, मतलब अगर आप थोड़ा और पीछे पहुंच जाएंगे ना, शेयर चल रहा था ये देखिए सौ के आसपास, तो मतलब पुराने रेट में जिनके पास शेयर है उनको तो बहुत अच्छा एक तो डिविडेंड मिल रहा है, ऊपर से अच्छा रिटर्न भी मिल रहा है, मतलब दुगना फायदा है ना। तो अच्छी कंपनी है, चाहते हैं यहाँ पे आप जा सकते हो, बाकी आपके ऊपर। ओके नेक्स्ट देखिए बात करेंगे आईपीओस के जीएमपी को। बहुत सारे एक्चुअली आईपीओ बाजार में इकट्ठा हो चुका है, मतलब एक के बाद एक लॉन्च होता जा रहा है, लिस्ट होता जा रहा है। आइए देख लेते हैं फटाफट। जैसे कि गणेश ग्रीन भारत चौरानवे पॉइंट सात चार परसेंट की प्रीमियम चल रहा है, S M E I P O. Ambe laboratories thirty two percent की premium, Bansal wire mainland I P O twenty five percent की प्रीमियम, एमक्योर फार्मा अट्ठाईस परसेंट की प्रीमियम, ये भी mainland I P O, Nephro care India एक सौ बहत्तर परसेंट की premium, Vraj iron and steel जो कि mainland I P O thirty two percent की premium, Denstone tech N S E S M E I P O thirty two percent के premium, Allied Blender mainland I P O twenty percent के premium, petro carbon and chemicals बावन परसेंट की प्रीमियम, the money flare साढ़े छः परसेंट की मिनिमम प्रीमियम, डिवाइन पावर एक सौ बावन परसेंट की प्रीमियम। आज दोस्तों शिवालिक पावर एंड कंट्रोल लगभग दो सौ ग्यारह परसेंट प्रीमियम में बाजार में लिस्ट हुआ। ओके नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच एल की शेयर्स के बारे में। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा साढ़े दस वाली वीडियो जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट, ग्लोबल मार्केट का अपडेट, एफ एस का डेटा कवर करते हैं, उसको मिस मत करना, जरूर देखना, ठीक है। और ऑलरेडी देखिए इस चैनल के ऊपर ना तीन इंपॉर्टेंट अलग अलग टॉपिक से रिलेटेड वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा सपोज किसी भी कारणवश, तो प्लीज़ एक बार ये वीडियो खत्म करने के बाद चैनल पर विजिट कीजिए, जरूर चेकआउट करना। ओके एच एल की शेयर आज हमने देखा सडनली तेजी देखने को मिला लगभग वही दो बजे के आसपास आसपास। उसके पहले तो शेयर ऑलमोस्ट फ्लैट ही चल रहा था, आधा परसेंट एक परसेंट आधा परसेंट एक परसेंट पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे ही चल रहा था, ठीक है। तो देखिए इसके पीछे ऐसा कोई बहुत बड़ा रीजन नहीं है। आज की डेट पे दो इंपॉर्टेंट अपडेट है। पहले अपडेट आप देख लीजिए, ये आज यानी फर्स्ट जुलाई का लेटेस्ट अपडेट है। Tejas Mark one A Indian Air Force set to get first upgraded fighter jet. दोस्तों आपको कल मैं एक न्यूज़ शेयर किया था, याद करके देखिए कंपनी काफ़ी लेट कर दिया, काफ़ी डिले कर दिया, मतलब जो डिलीवरी होना चाहिए था आपकी मार्च दो हज़ार चौबीस में, वो उसके बाद देखिए अप्रैल, मई, जून, तीन महीने बीत चुका है। कंपनी फिर से दोस्तों I F को नोटिस दिया, मतलब इंडियन एयरफोर्स को नोटिस दिया कि भाई साहब थोड़ा सा अभी लेट हो रहा है बट अच्छा माल आपको देंगे, अपग्रेडेड माल आपको देंगे, और साथ में ये भी कहा कि इसी महीने की दोस्तों अंत तक मिल मिल जाएगा यहाँ पे डिलीवरी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली मेंशन भी किया, the Indian Air Force is expected to receive the first Tejas Mark one A by the end of this month, मतलब ये जुलाई के महीने पर भी पहुँच चुका है। और ये स्टेटमेंट आपकी एच एल की तरफ से लास्ट दो तीन महीने से ही लगातार रिपीट कर रहा है कि भाई साहब मिल जाएगा अंत के बाद, देखना ही होगा कि मिला या नहीं मिला, जो भी होगा। I think कि देखिए कंपनी को भी थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए कि चलो ठीक है, अच्छा खासा ऑर्डर मिल रहा है तो उसके साथ साथ डिलीवरी भी करना चाहिए। बाकी देखिए कंपनी ऑब्वियसली अच्छी कंपनी है, one of my favourite company. बाकी देखिए डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। आज की डेट में दोस्तों एक और न्यूज़ आया, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे बी एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट में आ चुका हूँ। ये न्यूज़ है आज का लगभग पाँच बज के बीस मिनट की, कंपनी की एक बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की चेंजेस हुआ, ठीक है। बाकी देखिए शेयर तो काफ़ी हद तक यहाँ पे चल भी चुका है, काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया। ऑल टाइम हाई की बात करें साढ़े पाँच हज़ार के ऊपर है, तो इमीडिएट अगर हम बात करें जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है साढ़े पाँच हज़ार के आसपास। और लास्ट कुछ टाइम से हमने ये भी देखा कि शेयर में जब जब गिरावट हो रहा है लगभग पाँच हज़ार एक सौ के आसपास बार बार शेयर को सपोर्ट भी मिला। ओके, लास्ट एंड आखिरी अपडेट दोस्तों I R F C के ऊपर एक्चुअली आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आया था कि सर शेयर जिस रफ्तार से गिर रहा है आगे और कहाँ तक गिर सकता है। तो देखिए ये तो किसी को मालूम नहीं होता कि आगे कहाँ तक गिर सकता है, बट हाँ सामने क्योंकि यूनियन बजट है और इस बार बजट में रेलवे सेक्टर एक बहुत ही प्राइम सेक्टर होने जा रहा है। इसके पहले भी हमने देखा था जब जब बजट आया था रेलवे सेक्टर में एक अच्छा खासा तेज़ी हुआ था। अब देखिए अभी तक इसमें तेज़ी देखने को नहीं मिला, अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये खत्म हो चुका है। मेरे बात को ध्यान से सुनना, शेयर में थोड़ा करेक्शन हो रहा है, होने दीजिए। ये बेसिकली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इमीडिएट अगर हम बात करें जो चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग नीचे की तरफ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन एक सौ अड़सठ से लेकर एक सौ सत्तर के आसपास, ये एक वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है जो जो कि लास्ट जब से हमने देखा इस लेवल को ब्रेक किया शेयर बार बार सपोर्ट मिला। ऊपर की तरफ at the same time strong resistance R for resistance एक सौ अस्सी के आसपास बार बार शेयर बहुत बार हमने देखा रिजेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो अगर देखिए ऊपर की तरफ एक सौ अस्सी का लेवल ब्रेक करके सक्सेसफुल ऊपर स्टेबल हो गया तो I think कि बहुत जल्दी इसमें आपको एक फ्रेश हाई भी दिखाई दे सकता है। ओके, बाकी दोस्तों कोई भी आपका डाउट्स है कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।